कि 752 इमने के फ़ेंड थे थूस क्षियां कि पूछ निरिए जो आप पूछते कि सर क् हिंदी और इंगल्ीज्ज दोनों मिख्eyed के हम लेख सकते अगर आप हींदी से एक्जाम दे रहे हैं तो तो कि हम हंदी कि यह हम हेस्ट कर सकते हैं या फिर पूरी ही लिखें यार फीर का का य। तरहा कन्विजन क्लियर हो जाएगा आघ्कीश भी जड़ नहीं है अगर आप किसी भी चीज का एक्जाम देने जा रहा है तो अगर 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 आप कन्फ्यूजन में जा रहा है न यह बहुत बड़ी प्रावलम है यह आपको याद हो सब्जेक्ट भी न भूरा देता है आप अपने सारी कन्फ्यूजन को ना क्लियर रखें और दिमाब फ्रस रखें और अच्छे से एक्जाम देने जाएं ठीक तो उनका इस्टेंट की कोई है कि सर क्या हिंदी और इंग्लिस दोनों में मिक्स करके लिख सकते हैं जी हाँ बिल्कुल आप लिख सकते हैं अगर आप बिल्कुल उसमें इंग्लिस यूज किया था जी जो कुछ ऐसे वड़ होते हैं जो मां इंग्लिस से लिखते हैं यानि कोई दिक्कत नहीं है एक्जामनार आपको कार्ण सकता? कि है आपने हिंदी से वे पहले हुआ तो आपका इंगल्जे से लोग Catholic क्या है तो फिर उसमें थिस्वेश नहीं कर सकते हैं लेकिन आप एक तो इसमें फिर हिंदी यूज नहीं कर सकते यह चीज का आप हमेशा याद रखिए तो आप थोड़ी बहुत उसमें हिंदी इंग्लीज मिक्स करके अराम से लिख सकते हैं उसमें कोई दिक्कत नहीं है एक्जाम आपको काट नहीं सकता है ठीक अगर आप कोई कोहरी है तो मेरे में कमेंट कर दीजिए मैं उसका सॉलूसन जरूर दूँगा या फिर मेरे वाट्सम नंबर काल कर लोगा तो आपको करना क्या है आपको सीथा जो भी सब्जेक्ट है आपके आपको अच्छे से पढ़ना जो भी डिफकल्ट लग रहा हो या आपको लग रहा है कि हाँ ये ट कमेंट कर दीजिए क्या आप लोगों की कमेंट पर ही मैं आप लोगों कोईरी पर ही वीडियो बनाता हूं और अच्छी अच्छी डिफिनीशन आपको देता हूं कि यार बुक से तो मुझे भी समझ में नहीं आता जब मैं इसको क्यों से पढ़ाऊ हूं उसमें बहुत शतोन की दिपनीशन बना देर्था पुल इसी सबाथ है ठीक तो आप भी ऐसा करें अपैर आपका बुट की इफिनीशन नहीं समझ में आ रही तो अपनी अलग साई डिफिनीशन में आने ह आपको वांभरा आपको बनानीं नहीं नहीं हांती तो आप मेरे comment बोक्स में अठी सब्सक्राइब कर सकते हैं डॉन्ट माइंड कर दो कर दो